हाय फ्रेंड्स, मैं akanksha sharma G.k with akanksha में आपका स्वागत करती हूँ। MPPSC pre 2024 में इतिहास में यूनिट वन में कुछ नए टॉपिक ऐड हुए हैं भारतीय दर्शन से रिलेटेड, जिसमें vedas हैं, उपनिषद हैं, अरण्यक हैं, भारतीय ज्ञान परंपरा है, भारतवर्ष है। तो भारतवर्ष और भारतीय ज्ञान परंपरा का वीडियो मैंने लास्ट वीडियो जो लाई थी, शायद पी सोलह जो नाम था जिसका, वो मैंने करवाया था। अभी हमारा जो आज का जो वीडियो है वो vedas फर्स्ट है, मतलब हमारा इसका पहला पार्ट कर रहा है। इसके दो से तीन पार्ट आएंगे, उसमें आपका पूरा वेद कंप्लीट हो जाएगा और बहुत ही सरल भाषा में आप पढ़ेंगे, सारा का सारा वेद आपको रट जाएगा और एक भी क्वेश्चन आपका इसका बाहर नहीं जाएगा। सेम ऐसे ही मेरे नोट्स तैयार हो रहे हैं यूनिट फर्स्ट के लिए। जो प्रीवियस नोट्स थे उनमें कुछ ही अपडेट, मतलब जैसे कि हमने सुना है कि ट्वेंटी परसेंट चेंज हुआ है, ट्वेंटी परसेंट भी चेंज नहीं हुआ है, दस से पंद्रह परसेंट जो है वो आ, मतलब मैंने पहले भी बताया है कि एक टॉपिक को एलोबरेट करके लिख दिया है अलग अलग। हम सब कुछ पढ़ते थे लेकिन उसको एलोबरेट कर दिया है। जनजाति हम ऑलरेडी ही पढ़ते थे लेकिन उसको एलोबरेट करके एक यूनिटी बना दिया है। जैसा कि अब संवैधानिक आयोग को यूनिट फाइव में कर दिया है, पहले उसको एलोबरेट करके यूनिट टेन बना दिया था। ऐसे ही पहले जनजातियों को हम यूनिट वन में पढ़ते थे, वो जो हम अभी भी पढ़ ही रहे हैं उसको यूनिट टेन में दे दिया। तो वही टॉपिक जो है वो रिपीट होंगे ही। तो ऐसा ही ये हम पढ़ने वाले हैं vedas के बारे में आज। इसके मैंने बताया जैसे कि दो से तीन वीडियो बनेंगे और आप देखेंगे कि इतनी इजी लैंग्वेज में आपको ये समझ में आ जाएगा ना, और सेम यही कि यही आपको नोट्स में मिल जाएगा। नोट्स में हम और थोड़ा सा वन लाइनर फैक्ट भी डाल देंगे साथ में कि आपको पता चले कि इस थ्योरी के नोट्स कैसे बनते हैं। इनको आपको मेनली थ्योरी में ही पढ़ना पड़ेगा vedas को, क्योंकि उससे आपको टाइप्स ऑफ ऑफ vedas और उसमें आ, मतलब उन उन जो वेद हैं उनके अंतर्गत क्या प्रकार दिए हैं, क्योंकि अलग से टॉपिक मेंशन किया है तो जाहिर सी बात है हमको थोड़ा सा डीप पढ़ना पड़ेगा बाकी सभी टॉपिक के कंपैरिजन में, क्योंकि न्यू सिलेबस है तो 2024 में ऊपर ऊपर से ही प्रश्न बन जाएंगे। ये इस प्रकार से हमारी आपको बुकलेट मिलेगी भारतवर्ष के इतिहास की यूनिट वन की। चलिए तो स्टार्ट करते हैं। न्यू है चैनल पर तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। MPPSC pre 2024 के लिए हमारी पी सीरीज चल रही है जिसका अठारहवां भाग हम कर चुका कर रहे हैं और सत्रह भाग हम कर चुके हैं। देखो वेद के बारे में सबसे पहले आपसे पूछा जाए कि सबसे पुराना धार्मिक ग्रंथ कौन सा है, तो सबसे पुराना जो धार्मिक ग्रंथ है वो वेद है। सबसे पुराना धार्मिक ग्रंथ कौन सा है, तो सबसे पुराना अगर कोई धार्मिक ग्रंथ है तो वो है वेद। याद रखिएगा, आपसे पूछेंगे कि इनमें से सबसे पुराना धार्मिक ग्रंथ कौन से, वेद है, उपनिषद है, अरण्यक है, है ना। तो ये तो आपसे ये सब पूछेंगे तो आपको बताना है कि वेद जो है वो सबसे पुराने धार्मिक ग्रंथ है जो हिंदू धर्म के धर्म से संबंधित है। तो इसका आपका एक क्वेश्चन बन जाएगा। तो याद रखिएगा कि वेद क्या है, वेद एक धार्मिक पुराने धार्मिक ग्रंथ हैं जो हिंदू धर्म के धर्म से संबंधित हैं।
वैदिक संस्कृत जो इंडो आर्यों की प्राचीन भाषा है संस्कृत में लिखे गए वेदों में हिंदू भगवान और देवी की स्तुति में कई भजन शामिल है। तो ये भी फैक्ट याद रखना है। आपसे सेकंड नंबर का क्वेश्चन पूछेंगे कि जो वेद हैं वो किस भाषा में लिखे गए हैं, तो वेदों को संस्कृत भाषा में लिखा गया है, ये आपको याद रखना है। वेद किस भाषा में लिखे गए हैं, तो वेद संस्कृत भाषा में लिखे गए हैं। वेद शब्द का अर्थ क्या होता है, तो वेद शब्द का अर्थ होता है ज्ञान। वेद शब्द का अर्थ क्या होता है, ज्ञान। और ये संस्कृत मूल शब्द विद से लिया गया है। वेद देखो, आपने जैसे विद्वान सुना होगा ना, विद्वान, विद्वान मतलब क्या होता है, ज्ञानी। तो विद में ज्ञान शब्द जुड़ा होता है, इसलिए वो विद्वान हो जाता है। ऐसे ही वेद जो है ना, वो भी विद से ही बना है। विद मतलब क्या होता है, ज्ञान। तो ऐसे ही वेद का अर्थ क्या होता है, ज्ञान होता है। यह संस्कृत के मूल शब्द विद से लिया गया है, जिसका अर्थ होता है खोजना, जानना या समझना। तो याद रखिएगा वेद किससे बना है, संस्कृत के विद शब्द से बना है, जिसका अर्थ क्या होता है, खोजना, जानना या समझना। वेदों के प्रकार में अगर हम देखें तो चार प्रकार होते हैं, जैसा कि जग जाहिर है, सभी को ही पता है वेदों का बारे में कि वेदों के चार प्रकार होते हैं, ऋग्वेद, यजुर्वेद, सामवेद और अथर्ववेद। जिस सीरीज़ में ये लिखे हुए इसी सीरीज़ में आए हैं ये। सबसे पहले ऋग्वेद आया, या फिर यजुर्वेद आया, देन सामवेद आया और लास्ट में अथर्ववेद आया। अगर इन चारों वेदों में सबसे पुराना वेद पूछे तो वही जो सबसे पहले आया है वो सबसे पुराना होगा। तो इनमें सबसे पहला वेद है ऋग्वेद। ये तो हम बचपन से ही पढ़ते आ रहे हैं कि वेदों के चार प्रकार हैं। स्कूलिंग जो हमारे स्कूलिंग हुई होगी आप सभी लोगों की, उसमें वेदास के बारे में आप सभी लोगों ने पढ़ा होगा। वेद जो होते हैं इंडो आर्यन सभ्यता के शुरुआती साहित्यिक स्रोत होते हैं। इंडो आर्यन, क्योंकि आर्यन इसलिए बोला जाता है क्योंकि सबसे पहले हम, ऐसा माना जाता है हड़प्पा सभ्यता के बाद हमारे देश में आर्य आए और इंडियन और आर्य सभ्यता जो मिलके इन्होंने ये जो स्रोत लिखे गए थे, इसलिए इनको इंडो आर्यन सभ्यता बोला जाता है। ये दुनिया के शुरुआती संस्कृत साहित्य में से एक है। अब आपसे पूछेंगे दुनिया के शुरुआती साहित्यिक संस्कृत में से एक कौन सा है, तो वेद है। मूल रूप से वेद जो मौखिक रूपों में अस्तित्व में थे। पहले जो वेद होते थे वो मौखिक रूप में अस्तित्व होते थे और शिक्षक से लेके शिष्यों तक पीढ़ी दर पीढ़ी पारित किए गए। पहले जो ऐसा लिखित ग्रंथ नहीं होता था। हम जैसे कि वेद को हमने, हमारे जो वेद के बाद जो ऋषि मुनि थे जिन्होंने वेदों के बारे में बताया, उसकी कोई लिखित जानकारी नहीं थी। मौखिक रूप से एक व्यक्ति से, जैसे कि कोई चीज़ें हैं, हमारे जो दादाजी हैं उनके पिता हैं, फिर उनके पिता हैं, ये हमारे पास लिखित जानकारी नहीं है। हमें हमारे पेरेंट्स से, हमारे दादाजी से हमको मिलता है कि ये उनके पिता थे या ये मतलब मतलब कोई लिखित चीज़ें नहीं होती हैं, ये ओरली एक जगह से दूसरे जगह पर प्रसारित होती रहती हैं। तो मूल रूप से जो वेद होते थे वो पहले मौखिक रूप से अस्तित्व में होते थे, मतलब एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी में, एक एक कुल से दूसरे कुल में, इस तरह से फैलते रहते थे।
और शिक्षकों से लेकर शिष्यों तक पीढ़ी दर पीढ़ी पारित किए गए। यह 1500 ईसा पूर्व से 500 ईसा पूर्व के बीच में था। जो वैदिक पीरियड था, ये जो वैदिक काल था, ये 1500 ईसा पूर्व से 500 ईसा पूर्व के बीच था। उन्हें लिखित, देखो जब लिखित आ, आया गया, पहले 1500 से 500 के जो पहले बात थी, मतलब 1400 तक, ये जो था ना वो 1400 तक का जो पीरियड था वो उस समय अलिखित था, कोई केवल मौखिक जानकारी मिलती थी। लेकिन 1500 ईसा पूर्व से जो 500 ईसा पूर्व का बीच आया, वहाँ पे जो वेदों की जानकारी मिली हमें वो लिखित, तब से वेद लिखे जाने लगे। जैसे कि हमारी जो भागवत गीता जी हैं, हमारी रामायण है, और तो ये सभी जो ग्रंथ हैं हमारे, रामचरितमानस हुए, तो ये सब हमको लिखित में इनकी जानकारी प्राप्त होती गई। ये बाद में आए, जब पहले मौखिक जानकारियाँ प्राप्त थी लोगों से, उन लोगों के मुख से सुन सुनकर फिर ये लिखित रूप में आए। अब हम वेदों के प्रकार पढ़ते हैं। देखो, अगर वैसे तो हमें पता है कि वेद चार प्रकार के होते हैं, लेकिन सामान्य तौर पर जो वैदिक साहित्य है उसको दो प्रकारों में बांटा जाता है। आपसे पूछेंगे वैदिक साहित्य को कितने भागों में बांटा गया है, तो वैदिक साहित्य को दो प्रकारों में वर्गीकृत किया है। देखो कौन कौन से हैं दो वर्गीकृत प्रकार। सबसे पहला है श्रुति साहित्य और दूसरा है स्मृति साहित्य। श्रुति साहित्य क्या होता है? इसका अर्थ है वह साहित्य जो आदिकाल से सुना या संप्रेषित किया जाता है। कैसा होता है? जो आदिकाल से सुना या संप्रेषित किया जाता है उसको हम श्रुति साहित्य बोलते हैं। जो आदिकाल से सुना या सुनते हैं और उसके बाद एक जगह से दूसरे जगह प्रेषित किया जाता है, वो श्रुति साहित्य होते हैं। और जो श्रुति साहित्य होते हैं वो ग्रंथ लेखकहीन होते हैं, क्योंकि ये लिखे ही हुए नहीं होते, सुने हुए साहित्य होते हैं, तो इनको हम लेखकहीन बोलते हैं। दूसरा है स्मृति साहित्य। इसका अर्थ होता है स्मृति के आधार पर स्मरण या रचित साहित्य। इन ग्रंथों की रचना ऋषियों ने की है, जैसे कि इतिहास हुआ, पुराण हुआ, धर्मशास्त्र हुए, ये कुछ स्मृति साहित्य है। तो ये याद रखिएगा कि जो वेद साहित्य है उसको कितने भागों में बांटा गया है, तो वेद साहित्य को दो भागों में बांटा है, एक श्रुति साहित्य और एक स्मृति साहित्य। वेदों को श्रुति साहित्य के रूप में वर्गीकृत किया है क्योंकि ऋषियों ने श्रुति नामक समाधि की स्थिति में ही इस ज्ञान को प्राप्त किया था। वेदों को अपौरुषेय भी माना जाता है, ये भी याद रखो, ये आपसे पूछ सकते हैं इनमें से किसको अपौरुषेय माना जाता है। अपौरुषेय मतलब इसकी रचना किसी पुरुष ने नहीं की है, इसकी रचना किसी मनुष्य ने नहीं की है, अर्थात वे किसी के द्वारा लिखे नहीं गए हैं, बल्कि वे शाश्वत रचना है। इसलिए वेदों को अपौरुषेय माना जाता है। वेदों को अपौरुषेय इसलिए माना जाता है क्योंकि इसकी रचना किसी भी पुरुष ने, किसी भी मनुष्य ने नहीं की है, ये शाश्वत रचना है। मतलब जैसे कि भगवान साहिब शाश्वत हैं, ईश्वर शाश्वत है, सेम वैसे ही वेद भी शाश्वत है। तो याद रखिएगा वेद क्या है, अपौरुषेय है। ये एक आपका क्वेश्चन बनता है, इनमें से कौन सा ग्रंथ अपौरुषेय है, तो वेद जो है वो अपौरुषेय है, जिसका अर्थ क्या होता है कि इसकी रचना किसी मनुष्य ने नहीं की है।
दर्शन के वेदांत और मीमांसा विद्यालयों के अनुसार वेदों को स्वात प्राण माना जाता है, जिसका अर्थ क्या होता है स्वात प्राण का, कि ज्ञान का स्पष्ट, स्वयं स्पष्ट साधन। मतलब वेद क्या है? स्वात प्रमाण है, खुद का खुद ही प्रमाण है। वेदों को प्रमाण देने के लिए किसी दूसरे ग्रंथ की या दूसरे तथ्य की आवश्यकता नहीं होती है। वेद जो है वो अपने आप में ही प्रमाण है, वेदों का वेद ही प्रमाण है। स्वात प्रमाण मतलब होता है स्व प्रमाण, मतलब खुद का प्रमाण खुद ही है, जिसका अर्थ क्या होता है? ज्ञान का स्वयं स्पष्ट साधन है। वेद प्राचीन इंडो धार्मिक साहित्य है, प्राचीन इंडो आर्यन धार्मिक साहित्य, उन्हीं के समय ये लिखा गया था इनको, इसलिए इसको इंडो आर्यन धार्मिक साहित्य कहते हैं, जिनमें विभिन्न देवी देवताओं की स्तुति के मंत्र भी शामिल हैं। अब है विभिन्न प्रकार के चार वेद। चार वेद में सबसे पहला है ऋग्वेद, फिर यजुर्वेद, फिर सामवेद और फिर अथर्ववेद। इन चारों वेदों को सामूहिक रूप से चतुर्वेद के रूप में जाना जाता है। इन चारों वेद को प्रत्येक को आगे फिर चार प्रभागों में बांटा गया है। ये चार विभाग कौन, प्रभाग कौन से हैं? पहला है संहिता, फिर है ब्राह्मण, फिर है अरण्यक और फिर है उपनिषद। चार वेदों को आगे चार प्रभागों में बांटा है। कौन कौन से प्रभागों में बांटा है? पहला है संहिता है, फिर ब्राह्मण है, ये अरण्यक है, ये उपनिषद है। मतलब ये जो है वेदों के ही प्रभाग हैं, वेदों, वेदों के ही विभाग हैं। तो सबसे पहले संहिता क्या होती है कि ये जो संहिता है इसमें मंत्रों का, भजनों का और प्रार्थनाओं का संग्रह है। संहिता मतलब मंत्रों, भजनों और प्रार्थनाओं का संग्रह, ये वेदों के मूल भाग का निर्माण करते हैं। दूसरा है ब्राह्मण, इसमें मंत्रों की टिप्पणियों और व्याख्याओं का समावेश है। ब्राह्मण में मंत्रों के ऊपर जो टिप्पणियाँ की, मंत्र मतलब जो संहिता भी हमने ऊपर पढ़ा, उनके ऊपर की जो टिप्पणियाँ होती हैं, उनके ऊपर की जो व्याख्या होती हैं, वो ब्राह्मण ग्रंथ में आते हैं। इसमें वेदों के कर्म कांड भाग के रूप में जाना जाता है। मतलब जो ब्राह्मण है, जो ब्राह्मण ग्रंथ है, उनको वेदों के कर्म कांड के रूप में जाना जाता है। फ्रेंड, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको मेरे व्हाट्सएप, टेलीग्राम, फेसबुक, ट्विटर की लिंक मिल जाएगी, ज्वाइन कर लीजिएगा अभी तक ज्वाइन नहीं किया हो तो। बासठ साठ एक सौ नब्बे नौ सौ चवालीस मेरा व्हाट्सअप नंबर है। अगर आपने आपका नंबर मेरे पास व्हाट्सअप पर सेव नहीं कराया है तो हाई लिखकर सेव करा दीजिए। पूरी की पूरी जो M P P S C prelims की सीरीज़ है वो वीडियो के माध्यम से कराऊंगी मैं। M P P S C mains की जो क्लासेस हैं वो भी पाँच से छः दिन में आप लोगों के पास आ, सामने लाऊंगी। अभी क्योंकि सिलेबस चेंज हो गया है तो न्यू नोट्स अपडेट हो रहे हैं, जिसके कारण टाइम प्रॉब्लम के कारण मैं मेंस की वीडियोस नहीं ला पा रही हूँ, लेकिन जल्दी ही मेंस की वीडियोस भी आएंगी। इसके अलावा आप हमारे M P P S C prelims के, मेंस के और M P P S C prelims के बारह हज़ार एम सी क्यू का प्रैक्टिस सेट परचेस कर सकते हैं न्यू सिलेबस के अकॉर्डिंग। दो से तीन दिन में बुकिंग स्टार्ट हो जाएगी, तो जो भी नए सिलेबस के अकॉर्डिंग ईजी लैंग्वेज में अपना कोर्स बुक करना चाहते हैं तो वो अपना कोर्स बुक कर सकते हैं।
और जो पी सीरीज़ है हमारी पी जो M P P S C prelims की, इसका जो अठारहवां भाग है, इसके पुराने सत्रह भाग देखने के लिए डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको एक लिंक मिल जाएगी प्लेलिस्ट की, उसमें इसके पूरे भाग आपको पी सीरीज़ के नाम से मिल जाएंगे। अरण्यक क्या होता है? अरण्यक वेदों का तीसरा भाग होता है और ये अनुष्ठानिक समारोह और बलिदानों के पीछे के दर्शन पर चर्चा करता है। वे ब्राह्मणों से निकाले गए, मतलब ब्राह्मण बोलता है दान दो, ब्राह्मण बोलता है बलिदान दो, ब्राह्मण बोलता है कि बलि लो, तो इन सब के पीछे जो दर्शन होता है वो अरण्यक कहलाता है। अरण्यक को मेनली ये बोला जाता है कि ये वन में लिख, क्योंकि अरण्य किसको बोला जाता है? वन को बोला जाता है, वन का ही पर्यायवाची होता है अरण्य। तो जनरली जो चीज़ें वन में बैठ के लिखी जाती हैं उनको ही हम अरण्यक बोलते हैं। अब अगला है उपनिषद। ये बाद के वैदिक ग्रंथ हैं, ये बाद के वैदिक ग्रंथ हैं, मतलब सबसे लास्ट में जो हिंदू धर्म की नींव बनाते हैं। उपनिषद जो होते हैं वो क्या होते हैं? उपनिषद हिंदू धर्म की नींव बनाते हैं। यहाँ वेदों के दार्शनिक संदेशों की चर्चा शिक्षक और शिक्षक शिक्षक के शिक्षक और शिष्य के बीच संवाद के रूप में की गई है। इनकी उत्पत्ति अरण्यक से हुई। अच्छा, अपने चार भाग देखे हैं, इसमें आपने देखा कि जो सबसे पहले संहिता, संहिता से बना ब्राह्मण, ब्राह्मण से बना अरण्यक और अरण्यक से बना उपनिषद। मतलब हम ब्राह्मण से बोलते हैं कि ये संहिता, संहिता के ऊपर टिप्पणी है, फिर अरण्यक में हम बोलते हैं कि ये ब्राह्मणों से निकाले गए हैं, और उपनिषद में हम बोलते हैं कि इनकी उत्पत्ति अरण्यक से हुई। मतलब ये चारों एक दूसरे से कनेक्टेड है। उपनिषद के मतलब होता है गुरु के समीप बैठना, ये गुरु और शिष्य के बीच का आपस का संवाद है। ये क्वेश्चन इस प्रकार से आपसे पूछ सकते हो उपनिषद के बारे में, इसमें से कौन सा ग्रंथ में गुरु और शिष्य के बीच संवाद की बात की गई है, तो ये होता है उपनिषद। उप का मतलब होता है नज़दीक, तो गुरु के नज़दीक बैठ के जो जो शिक्षा ग्रहण की जाती है या संवाद जो दिए जाते हैं वो उपनिषद है। अब हमारा जो अगला पार्ट रहेगा वो ऋग्वेद का ऊपर पूरा रहेगा, सामवेद, यजुर्वेद सबके ऊपर रहेगा। फिर हमारा जो वेदास का तीसरा भाग रहेगा उसमें हम संहिता के प्रकार पढ़ेंगे, ब्राह्मण के प्रकार पढ़ेंगे, अरण्यक के प्रकार पढ़ेंगे, उपनिषद के प्रकार पढ़ेंगे। और ये सभी पूरे वीडियोस हमारे दो से तीन भाग आएंगे M P P S C prelims के vedas के, उसमें आपका ये पूरा वेद कंप्लीट हो जाएगा। ये बारह हज़ार प्रश्नों का ब्रह्मास्त्र है। अगर आप ये लेना चाहते हैं तो मुझे व्हाट्सअप कर सकते हैं। अगर वीडियो अच्छा लगे तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। एमपी डेली करंट अफेयर्स के लिए रोज़ रात वीडियो को देखिएगा, रोज़ मध्य प्रदेश का डेली करंट अफेयर्स आता है। Okay friends, thank you.